नमस्कार दोस्तों, छायावाद का भाग दो वीडियो, जिसमें मैं छायावाद पर जितनी लिखी हुई किताबें हैं उसके बारे में बताऊंगी और लेखक के बारे में और कौन-कौन से लेखक कौन-कौन सी किताब छायावाद पर लिखे हैं। तो देखते हैं लेखक और पुस्तक। लेखक पहले हैं नामवर सिंह। नामवर सिंह ने छायावाद पर छायावाद नाम की पुस्तक लिखी है। सेकंड है शंभूनाथ सिंह। शंभूनाथ ने छायावाद युग, छायावाद युग नाम से जो है छायावाद पर पुस्तक लिखी। नेक्स्ट है डॉक्टर देवराज। डॉक्टर देवराज छायावाद का पतन 1948 में लिखे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ज्वाला रामनगर, ज्वाला रामनगर इन्होंने विलक्षण नामक जो है किताब लिखी है छायावाद पर। अगले हैं शुक्ल जी। शुक्ल जी काव्य में रहस्यवाद छायावाद पर पुस्तक लिखे हैं। नेक्स्ट कवि हैं सूर्य, सूर्य प्रसाद दीक्षित। सूर्य प्रसाद दीक्षित छायावादी कवियों का सौंदर्य विधान नामक पुस्तक छायावाद पर लिखे हैं। नेक्स्ट है गंगा प्रसाद पांडे। गंगा प्रसाद पांडे छायावाद के आधार स्तंभ नामक पुस्तक लिखे हैं। अगले कवि हैं प्रोफेसर छेम। प्रोफेसर छेम ने छायावाद के गौरव चिन्ह नामक पुस्तक छायावाद पर लिखा है। राजेश्वर दयाल सक्सेना, अगले कवि राजेश्वर दयाल सक्सेना है, इन्होंने भी छायावाद पर छायावाद नामक पुस्तक लिखी है। राजेश्वर दयाल सक्सेना और नामवर सिंह ने दोनों लोग ने छायावाद पर छायावाद नाम से किताब लिखी है। नेक्स्ट कवि हैं डॉक्टर कृष्णचंद्र वर्मा। डॉक्टर कृष्णचंद्र वर्मा छायावादी काव्य नामक किताब पुस्तक लिखे हैं। नेक्स्ट कवि हैं महेंद्र नाथ राम। महेंद्र नाथ राम ने नवजागरण और छायावाद नामक किताब लिखी है। अगले कवि हैं बच्चन सिंह। बच्चन सिंह ने हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास नामक भी साहित्य ग्रंथ भी लिखा है और यह क्रांतिकारी कवि निराला नामक छायावाद पर किताब लिखे हैं। अगले कवि हैं दूधनाथ सिंह। दूधनाथ सिंह ने लिखा है निराला एक आत्महंता आस्था नामक, नामक पुस्तक इन्होंने छायावाद पर लिखा है। अगले, अगले कवि हैं रामविलास शर्मा। रामविलास शर्मा ने निराला की साहित्य साधना तीन भागों में लिखा है। मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन्होंने तीन भागों में किताब लिखा है छायावाद पर। नेक्स्ट है नंद दुलारे वाजपेयी। नंद दुलारे वाजपेयी ने jaisankar prasad पंत निराला नाम से छायावाद पर पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट है सचिरानी गोटू। सचिरानी गोटू ने सुमित्रानंदनपंत काव्य कला और जीवन दर्शन नामक किताब जो है छायावाद पर लिखा है।
नेक्स्ट है छायावादी बृहत्तरई में कौन कौन से कवि आते हैं? तो छायावादी बृहत्तरई में jaisankar prasad, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और सुमित्रानंदनपंत आते हैं। अगला है छायावादी लघुतरई में कौन कौन से कवि आते हैं? छायावादी लघुतरई में महादेवी वर्मा, रामकुमार वर्मा, भगवती चरण वर्मा तीनों लोग आते हैं। नेक्स्ट है छायावादी चतुष्टय में कौन कौन से कवि आते हैं? छायावादी चतुष्टय में jaisankar prasad, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदनपंत और महादेवी वर्मा चारों लोग आते हैं। नेक्स्ट है छायावाद की विशेषता। छायावाद की विशेषता, छायावाद में प्रसाद शैव दर्शन, उसमें भी कश्मीरी शैव दर्शन का आधार मानकर चलते थे और कश्मीरी देव दर्शन, कश्मीरी शैव दर्शन के प्रवर्तक बसव हैं। नेक्स्ट है इसे शैव दर्शन त्रिक या प्रत्याभिज्ञा दर्शन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है निराला विवेकानंद दर्शन से प्रभावित थे। निराला विवेकानंद दर्शन से प्रभावित थे। विवेकानंद दर्शन नव्य वेदांत है। नेक्स्ट है पंत अरविंद दर्शन से प्रभावित थे। UGC 2013 में पूछा गया है पंत किस दर्शन से प्रभावित थे? तो पंत अरविंद दर्शन से प्रभावित थे। अगला है महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा बौद्धों की करुणा से प्रभावित थी। नेक्स्ट है छायावाद के प्रवर्तक और प्रस्तोता। तो छायावाद के प्रवर्तक और प्रस्तोता, प्रस्तोता आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं और इसके प्रवर्तक मैथिली शरण गुप्त और मुकुटधर पांडे हैं। नेक्स्ट है आचार्य नंदुलारे वाजपेयी प्रस्तोता हैं और प्रवर्तक सुमित्रानंदनपंत जी हैं। नेक्स्ट है प्रभाकर माचवे। प्रभाकर माचवे इसके प्रवर्तक हैं माखनलाल चतुर्वेदी। नेक्स्ट है इलाचंद्र जोशी। इलाचंद्र जोशी इसके प्रवर्तक हैं jaisankar prasad. दोस्तों छायावाद में ब्रह्मा विष्णु महेश किसे किसे कहा जाता है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं बता रही हूँ। ब्रह्मा jaisankar prasad को कहा जाता है। jaisankar prasad का जन्म अठारह सौ नवासी में, मृत उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। इनकी पिताजी का नाम देवी प्रसाद और माँ का नाम मुन्नी देवी था और इनके गुरु मोहिनी लाल थे। इनका बाल्य नाम उपनाम झारखंडी, झारखंडी था बाल्य नाम और ये कलाधर नाम से रचनाएं करते थे।
और इन्हें जो है छायावाद का ब्रह्मा कहा गया है। नेक्स्ट कवि हैं, नेक्स्ट है विष्णु। विष्णु सुमित्रानंदनपंत जी को कहा गया है। सुमित्रानंदनपंत का जन्म 1900 में हुआ था और मृत्यु 1977 में हुआ था। जन्म स्थान इनका कौशानी अल्मोड़ा में है और मृत्यु मृत्यु इनका इलाहाबाद में हुआ था। इनका बाल्य नाम, इनका बचपन का नाम गुसाई दत्त था और इनकी पहली कविता गिरजे का घंटा 1916 में प्रकाशित हुई थी। इन्हें छायावाद का विष्णु कहा जाता है। नेक्स्ट है महेश। महेश किसे कहा जाता है? महेश सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को कहा जाता है। इनका जन्म 1899 ईस्वी में और मृत्यु 1961 में हुआ था। इनका जन्म स्थान महिषादल मेदिनीपुर है और मृत्यु स्थान यह इलाहाबाद में मरे थे और इनके पिता राम सहाय त्रिपाठी थे। इनकी पत्नी का नाम मनोहरा देवी था और इनकी पुत्री सरोज, सरोज पे इन्होंने एक शोक गीत लिखा है, कविता सरोज स्मृति। यह लंबी कविता है सरोज स्मृति और बड़ा ही अच्छा इन्होंने उसमें जो है सरोज के बच बाल्य अवस्था का, उसके युवा अवस्था का, उसके गृह, उसके साथ जब उसका विवाह हुआ था उसका वर्णन बहुत ही अच्छे ढंग से किए हैं। और सरोज स्मृति स्मृति जो है हिंदी साहित्य में इनकी रचनाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। तो दोस्तों, आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। धन्यवाद।